हेलो स्टुडेंट्स आज हम देखेंगे पॉलिनोमियल की डिविजन ट्रिक्स पॉलिनोमियल डिविजन बहुत बच्चों को टफ लगता है लेकिन उसको आसानी से हम किस तरीके से कर सकते हैं आईए हम देखते हैं बांदेजे दिया हुआ एक्स स्कॉयर प्लस सेवन एक्स प्लस 12 डिवाइड़ बाई एक्स प्लस 4 इसको सिंपल तरीके से करने के दो से तीन मैथड से एक मैथड तो यह है कि हम इसको सीधा डिवाइड कर दे हैं एक्स स्कॉयर प्लस 7 एक्स प्लस 12 को एक्स प्लस 4 से एक्स स्कॉयर लाना है तो एक्स से मल्टिप्लाइ करें एक्स इंटो एक्स एक्स स्कॉयर एक्स इंटो 4 एक्स यह कैंसल हो गया 7-4, 3, plus 12 फिर वापस 3 से multiply 3 into x, 3x, 3, 4, 12, 0 एक method अमारी यह हो जाती है जिसमें हम directly इसको divide करके answer लाते हैं दूसरी method आप यह दिसको करना चाहें दूसरी method होती है factorization method x square plus 7x plus 12 divided by x plus 4 उपर वाले को break कर दीजे x square plus 4x plus 3x plus 12 divided by x plus 4 जदि हमने x common ले लिया x plus 4, 3 common ले लिया x plus 4 divided by x plus 4 उपर से x plus 4 को जदि common ले लिया, x plus 3 divided by x plus 4 क्यांसर आपका answer आजागा x plus 3 यह दोनों ही method छोटे questions के लिए उचित है और हम इसको कर सकते हैं लेकिन जदि हम इसी को बड़े question को करना हो तो हमें shortcut method का इंतिजाम करना होगा जो जल्दी से हमारे answer को develop कर सकती है तो हमारी shortcut method है वो मैं अभी आपको बताऊंगा उसमें आपको जो question दिया हुआ है उसकी coefficients को लिख लेना है जैसे याद यह रखना है कि यहाँ पर कोई भी coefficient छूटना नहीं चाहिए 2, 1, 0 3, 2, 1 इस तरीके से होना चाहिए प्लस 4 दिया है तो माइनस 4 से प्लस 4 दिया है तो पहला इसी तरीके से नीचे आजाएगा माइनस 4 इंटू 1 माइनस 4 एड करने पर 3 माइनस 4 इंटू 3 माइनस 12 एड करने पर 0 आखरी नमबर से इसी एक लाइन खेच देंगे यह दो आपकी question बनेंगे यह है x और यह 3 यह हो जागा x प्लस 3 यह आपका question यहां से reminder आएगा 0 तो इस तरीके से हम इस question को solve कर सकते हैं और जादा से जादा questions और tricks के लिए मेरे videos को like कीजिए, share कीजिए, channel को subscribe कीजिए, thank you